तो 9 मौत और 90 सवाल, ग्रिटनोइडा के शहबेरी इलाके में रिस्क्यू उपरेशन में तीजी आई है, मल्बे से एक और शवकुन निकाल लिया गया है और इसके साथ ही मरने वालों की तादाद 9 तक पहुंच चुकी है, आश्म का है कि मल्बे में अभी कई और लोग फसे हो सकते हैं, बताया जा रहा है कि रिस्क्यू में अभी और वक्त लग सकता है मरने वालों में तीन महलाएं और छे पुरुष हैं, नौइडा अथॉरिटी के दो अफसरों को सस्पेंड भी किया गया है चार तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, किस तरह से रिस्क्यू आपरेशन चलाया जा रहा है एक और शौ निकाला गया और इसके साथ ही मरने वालों भी संख्या नौ तक पहुंच गई है तबाही का धेर जो है, वो नजर आ रहा है, जैसी मिशिन का अब इस्तमाल किया जा रहा है रेस्क्यू के लिए और इंडी आरेफ की टीमे भी पहुंच चुकी हैं, और आक्शन में अब दिखाई पढ़ रहे हैं 24 गंटे हो चुके हैं रेस्क्यू आपरेशन को और स्निफर डॉक की भी मदद ली जा रही है जन्दगी की तलाश की जारी हाला कि अब उम्मीद काफी कम बची है नौइडा एक्स्टेंशन के शाबेरी गाउं में जो इमारतें गिरी हैं वहां से मलबा हटाने का काम लगातार चल रहा है रेस्क्यू आपरेशन दिन रात चल रहा है बाकाइदा मंगलवा रात जब ये हाजसा हुआ उसके बाद से इसी तरह की तस्वीर जो है वो सामने आ रही है और लगातार जो डेड बॉडी का आंकड़ा है वो भी बढ़ता चला जा रहा है प्रभावित हुए जो लोग जो बिल्डिंग्स में चाहे वो मज़ूर चाहे वो रिजिन्स थे वो इस स्थान पर जहां पर आप एंडियर अरफ के लोगों को खड़े देख सकते हैं उपर यहां पर दबे होने की आशन का ज्यादा है क्योंकि बिल्डिंग इस तरह से गिरी थी और इसलिए अंदेशा ये लगाया जा रहा है ये एक बार फिर समझें कि जहां पर इस समय जेजी भी मशीन खड़ी है और ये जो पूरा हिस्सा है इस मलबे को खंगाल लिया गया है देख लिया गया है जहां से एक बच्चे समेथ 9 लोगों की डेट बॉड़ी जो है वो मिली है अभी ये एक बड़ा हिस्सा जो उधर निर्मान धीन इमारत थी और जो ये इमारत का काफी बड़ा हिस्सा है इसे खंगालना बाकी है बाकाइदा डॉग स्कॉाइट की भी मदद ली जा रही है और इसके अलावा एम्बुलेंस भी तैयार यहां पर खड़ी की गई है एक बड़ी संख्या में जो लोग है रिस्क्यो उपरेशन के लिए एंडिर्मान की टीमे हैं वो यहां जुटी हैं दिन रात काम चल रहा है अब आज गुरुवार के दिन देखना होगा कि ये रिस्क्यो उपरेशन कहां तक पहुंचता है और कितने लोग और यहां सामने आ पाते हैं वीडियो जनलिस अजीत यादव के साथ सूरज अरोडा न्यूज मेशन शाभेरी नॉइड एक्स्टेंशन तो रिस्क्यो उपरेशन रात भर चलता रहा भीड थोड़ी कम होने से मशीनों के जरिये मलबा हटाने के काम में तेजी आई बावजूद इसके शिनौतियों के पहाड़ खड़े दिखाई थे ग्रेटर नॉड़ा के शाभेरी में ये जिन्दगी की सबसे बड़ी जंग है युदहस्तर पर NDRF की टी में मलबा हटाने में जुटी जिससे मलबे में दवी जिन्दगियों को बचाय जा सके जिसी भी मशीनों से मलबे को हटाय जा रहा है वहीं सिफ़र डॉग की मदद से मलबे में खोज भी जारी है अभी और कई लोग फसे हो सकते हैं शाबेरी बिल्डिंग गिरने के मामले में लगतार रिस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है 30 घंटों का वक्त बीच चुका है और अब इस ऑपरेशन में तेजी आई है क्योंकि माना जा रहा है कि जितने लोग अंदर दबे हुए होंगे अब उनकी मौद हो चुकी होगी क्योंकि इतने देर तक मलबे के नीचे सर्वाइब करना लगभग नामुम्कीन है और इसलिए अब मलबे के ऊपर JCB मशीन को भेजा गया है सामने साब तोर पर आप देख सकते हैं हाइडरोलिक JCB मशीन की मदद से मलबे को अटाये जा रहा है जहां पर मलबा अटाये जा रहा है यह उस बिल्डिंग का पोशन है जो बन कर पहले से तयार थी जिसमें लोग रहने लगे थे पिछले 30 घंटे से रेस्क्यू ऑपरेशन जारी दिन में भीड होने की वज़े से मशीनों को ग्राउंड जीरो तक लाने में दिक्कते हूँ लेकिन रात में आउपरेशन में तेजी है वहीं अपनों के तलाश में कई परिवार ग्राउंड जीरो पर टक्टकी रगाए बैठे रहे जिसमें फर्जबाद के तीन युवक थे जिसमें दो यूगों के शव तो निकाल लिये गए तीसरा अभी विला पता वहीं बिहार का इशक मुबाइल पर फुटो दिखा कर अपने भाई की तलाश कर रहा है दोनों इमारतें एक साथ ताश के पतों के तरह ढ़े गई मलबा चारों और फैल गया अभी तक पूरी तरह से काम्याभी नहीं मिली है इस मलबे को हटाने में और अभी आशांका जताई जा रही है कि अगले आठ से दफ घंटों का वग तो और लग सकता है इंडी आरेफ के मताबिक उनकी पहली कोशिश है कि मलबे में फसी जिंदिगी तक जल्द से जल्द पहुचा जा मौत की इमारत में नुएडा एथार्टी की बड़ी लापरवाही सामने आई है उशासन ने एथार्टी के दो अफसरों को सिस्प्रेंट कर दिया जबकि गएर रातन हत्या का केस दर्ज कर तीन आरूपियों की गरस्तारी हुई ग्रेटर नुएडा के शावेरी से रिज्वानारे और रामकमार के साथ टीम नुजनेशन और हमारी सहयोगी सूरज रोडा इस वक्त घटनास्थल पर मौचूद है उनसे ज़्यादा जानकारी के लिए बात करते हैं सूरज क्या कुछ अपडेट आपके पास है अब तक 9 शवों को निकाला जा चुका है और बताया ज़ारा है कि रिस्क्यू के काम में तेजी भी आई है अब बिल्कुल अंची का सबसे पहले तस्वीरे दिखाते चले और ये बताते चले कि 36 घंटे करीब करीब अगले कुछ समय में इस इमारतों को ढहे हुए जमिदोज हुए हुए हो जाएंगे और इसकी ओपरेशन का ये जो छोटा हिस्ता मलबे का दो हिस्से या दिखाई दे रहे हैं चोटा हिस्ता है उसे खंगाल लिया गया है अब उसे क्योंकि ये जगा जो है यहां बहुत कम है और जेजी जिस तरह से मशीने लगी है इस वज़ा से इस मलबे को यहां से हटाना जरूरी है चोटी मशीने लगी है मलबा हटाने के लिए और हाइडरोलिक जो मशीन जेजी में लगी है वो आप उपर के तरफ देख रहे हैं जहां से और जो मलबा है उसे खंगाला जा रहा है यानि कि एक बहुत बड़ा हिस्सा अभी बाकी है जहां और ज्यादा अंदेशा जैसा कि यहां के लोग बाग बताते हैं कि बिल्डिंग उस तरह से गिरी और जो लोग हैं वो कहीं न कहीं उस तरफ और ज्यादा सामने हताहत हुए आ सकते हैं तो लगाता काम जो है वो चल रहा है लेकिन इसमें समय कितना लगेगा यह फिलाहाल पूरी तौर पर कहपाना थोड़ा मुश्किल जरूर है जिका सुरज जाना चाहेंगे कि क्या कोई एक फिसदी भी उमीद जताई जारी कि कुछ लोग जहें जिन्दा हो सकते हैं यहां पर और साथी साथ अगर जिम्मेदारी तैक यह जाने की बात करें तो ललिता पार्क जैसे दिल्ली में हाथसा हुआ था सत्तर लोगों की जान चली गई थी सत्तर लोग जो है घायल हुए थे सिर्फ एक जूनियर इंजिनिर को सस्पेंड किया गया था और 21,000 उपे जुर्माना और कारवाई को पूरा मान लिया गया था क्या वैसा ही आप चारिकता यहां पर दिखाई जाएगी या वाके कुछ आक्षर होता हुआ दिखाई पड़ेगा बिल्कुल करूं जी सवाल बड़ा है और सवाल इसी तरह के कई है तस्वीरों के जरीए दिखाते चलें और ये भी बता दूं कि बड़े बड़े वादे जो है वो यहां तमाम नेता जो हैं तमाम मंत्री हैं वो पहुँच रहे हैं कल विधायक भी पहुँचे थे अपोजिशन पार्टी की लीडर भी पहुँच रहे हैं और ये सीधे तोर पर मैसेज देने की जरूर कोशिश की जा रही है कि कारवाई बड़ी होगी बक्षा किसी को जाएगा नहीं लेकिन वो फिलहाल अभी की बात है होता क्या है यहां आने वाला समय जरूर तैय करेगा रही बात यहां उम्मीदों की उम्मीदे जिस तरह से करूंजी 36 घंटे होने को आए है उसके बात कुछ धूमिल होती जरूर दिखाई दे रही है हाँ हला कि जो परिवार के लोग है उनकी आस ताही बेहद कम के अंदर कोई जिन्दा बचा होगा परिवार की आस सहला की लगातार बनी हुई है सूरज आप नजर बना रखे आगे भी हम आपसे अपडेट लेंगे तो ग्रेटर नॉइडा के शावेरी में काल की वुराद अपने साथ गम और दर्द का समंदर लेकर आई निर्माना धिन बिल्डिंग के साथ जो चार मंजिला इमारत गिरी उसमें कई परिवार रहते थे और अब रह गई हैं तो बस बरबादी और मलबे से निकलती लाश है यह मेरी परबार की मेली मोड़ी है वक्त जैसे जैसे गुजर रहा है अपनों को लेकर डर और फिक्र बढ़ती जा रही है मलबे से निकलती लाशों की तज़वीरें कलीजे को चलनी कर दे रही है लेकिन ग्राउंड जीरो पर कई परिवार ऐसे भी हैं जिनके सब्र कबान तूटने लगा है ग्रेटर नुड़ा के इस परिवार के लोग भी इस बिल्डिंग में शिफ्ट हुए थे लेकिन अब वो कहां है जवाब नहीं मिल रहा ग्रेटर नुड़ा में काल की वो रात कितनी भयानक थी अलफाजों में बया करना मुश्किल है धराशाई हो चुकी चार मंजिला विल्डिंग की इस तज़्वीर को देखी स्कूल बैक, कमरे में जूलते जूमर और पंके जर्र जर्र ये गवाही दे रहा है कि अपने सपनों के आश्याने को परिवार ने कितने शिदत से सजाया होगा जमी दोज हुई एमारतों का जो मलबा है वो हटाने का काम लगातार बदद सूर जारी है और चोथा शवर निकलने के तुरंत बाद की ये तस्वीरे हैं जो रेस्की ओपरेशन एक बार फिर गती पकड़ रहा है और इसी मलबे के दोरान गिरा नीचे स्कूल बैक, गद्दा ये साफ इशारा करते हैं कि यहाँ पर लोग जो हैं वो रहते थे और साथी साथ कुछ थोड़ा साफ आगे और बढ़ेंगे तो आपको छतों में टंगे पंखे, जूमर और तूटी हुई कुर्सियां भी इसी और इशारा करती दिखाई देंगी साफ साफ कि यहाँ अभी जनी कितनी और जाने हो सकती हैं आखें पत्थर हो गई, कलेजा फटा जा रहा है, एक तरफ शावेरी में रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, तो दूसरी और एक छोटे से शाम्याने के नीचे वो परिवार बैठे हैं, जिनके अपने हाल ही में इस बिल्डिंग में शिफ्ट होय थे, जैसे ही कोई हलचल हो खमने का नाम नहीं ले रही और इस इंतजार में हैं कि उनके परिवार सुरक्षित बाहर निकलाएं, उनके जो परिजन हैं वो सुरक्षित बाहर निकलाएं, हालाकि शवों के जिस तरह से गिंती बढ़ रही है, वो इनकी परिशानी और बेचैनी को जरूर बढ़ा रही है इस हाथ से ने किसी सुहागिन की दुनिया उजार दी तो किसी ने अपना बेटा खोया दर्द की ना जाने कितनी दास्ताने चींक चींक कर अपनी बरबादी को बया कर रही है ऐसा ही एक परिवार रंजीत का रंजीत उसी निर्माना धिन बिल्डिंग में काम करते थे तो इनकी पिड़ा कौन समझेगा क्योंकि ये वो पूरा परिवार है जो की अपना खो चुका है इसी बिल्डिंग में गलती किसने खामियाजा भरा है ये आप इन तस्वीरों से बया कर सकते हैं कि आखिर ये पूरा कंस्ट्रक्शन जिस तरह से इलीगल तरीके से चल लाहा है वो सच में कब कबरगा बन जाए ये कहना मुम्किन नहीं है जाहिर तोर पर इस पर अथारिटी को जल से जल एक्शन करना होगा दोनों इमारतों का नामों निशान मिठ चुका है रह गया है तो बस बरबादी का मलबा और उसमें फसी जिंदगियों की तलाश ग्रेटर नौइडा के शावेरी से सयदा मेर और सूरज अरोडा के साथ टीम न्यूज नेशन और शले अब आपको तस्वीरे दिखाते हैं किस तरीके से ग्रेटर नौइडा के शावेरी इलाके में रसकी ऑपरेशन लगातार जारी है जोरान लोगों की भीड़ भी यहाँ पर इकठा है अब तक नौ लोगों के शवों को निकाल लिया गया है किस तरह से प्रभाही का ठेर लगा है और जैसे भी मशीन के मदद से रसकी ऑपरेशन चलाया जा रहा है यह तस्वीरे आपके सामने इंडी आरेफ की टीमें भी इसमें जुट गई है और अब तेजी लाई गई है रसकी ऑपरेशन में और इस बीच यह बताया जा रहा है कि आज यलो अलर्ट है दिल्ली और आसपास की इलाकों में यानि कि बारिश जो है वो तीमी से तेज हो सकती है और इसलिए उससे पहले जो है रसकी ऑपरेशन को अंजाम तक पहुंचाया जाए 34 घंटे पूरे हो चुके है रसकी ऑपरेशन की और अब तक 9 शौग निकाले जा चुके हैं जिन्दगी की उम्मीदें लगातार कम होती हुई फास सुबह एक और शौग को निखाला गया इंडियारिफ की टीम लगातार रसकी ऑपरेशन यहाँ पर चला रही है अभी कई और घंटों का वक्त लग सकता है ये भी कहा जा रहा है क्योंकि काफी ज्यादा मलबा यहाँ पर और साथी साथ दिक्कतें भी पेश आ रही है इस मामले में लापरवाही के मामले में दो कर दिया गया है अक्तर अबास जैदी और वीपी सिंग निलंबित हुए है साथी साथ मुरतकों के परजनों को दो दो लाख रुपे मुआफ़े का ऐलान भी किया किया है तो एक अदद आशियाने का सपना ग्रिटर नोड़ा के शहवरी गाउं में ओंधे मों गिर पड़ा है मल्बे में सांसें तलाशी जा रही है जिनके अपने कॉंक्रीट केस कब्रस्तान में दबे हो सकते हैं उनका रोरो कर बुरा हाल है लिगनात सवाल ये है कि आखिर इन मौतों का इन चीखों का इस अंतहीं दर्द का गुनहगार को आड़ा है उमीदों का आशियाना ओधे मुँ पड़ा है कल तक जहां जिन्दगी खुश्यों के सपने बुर रही थी वहां मौत का सन्नाटा पसदा है जाने कितनी जिन्दगियां जमीदोज हो चुकी इस इमारत में गुंप हो गई है आश की डोर धामे अब भी सासों की तलाश जा रही है लेकिन हर गुजरते पल के साथ तेज हो रही है चीख और इस दर्द के साथ गहरा रहा है सवाल कब्रिस्तान बंचु की कंक्रीट के इमारत कदम कदम पर मौत को दावत दे रही थी हर पल यहाँ हाथ से का साया गहरा हो रहा था और सबसे बड़ा सवाल उठ रहा है कि आखर अथौर्टी की नाक के नीचे अवैद दर्माड कैसे हो रहा था बताया जा रहा है कि इस इलाके में दर्माड कारियों पर रोक लगी हुई थी बावजुद इसके आरोप है कि कुछ मिंडर किसानों की जमीन लेकर सस्ते घर के फेर में लोगों को फसा रहे थे बताया जा रहा है कि ग्रेटर नोडा के शाहबेरी, हैबत्पुर, एमनाबाद, बिसरक और पतवाडी जैसे कई गाउं में अवैद निर्माण किये जा रहे है खबरों के माने तो 2019 में सुप्रिम कोट के फैसले के बाद शाहबेरी गाउं की जमीन का अधिगर्ण रद्ध हो गया लेकिन किसानों ने बाद में प्रॉपर्टी डिलिरों को महंगी दर पर जमीन बेच दी और उसके बाद से ही यहाँ कथित अवैद निर्माण की जड़ी लगी हुई है इल्लीगल कंस्ट्रक्शन की बानगी यह है कि यह बिल्डिंग धराशाई हो चुकी है लेकिन आभी भी कई ऐसी कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग है जो की लगातार बन रही है यहाँ के स्थानी निवासियों का कहिना है कि बड़े अराम से धडले से रेजिस्ट्री चल लगी है हमारी सिकायते यह हैं कि जो बिल्डर बिल्डिंग बनाते हैं कम से कम उसका बेस मजबूत रखें बिल्डिंग उतनी ही लिमिट तक बनाया जहां तक सेफ हो उसके बाद अगर यह अनौत्राइज है तो कम से कम हमारे अथरिटी वालों को पता है कि सेफ यह अनौत्राइज है तो रजिस्ट्री ना करें कहा जा रहा है कि बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन इतनी कमजोर थी कि वो दबाव सहे नहीं सकी और चंद मिंटों में एक के बाद एक दो बिल्डिंग धराशाई हो गई मौत की यह इमारत बनती रही लेकिन किसी ने ध्यान नहीं दिया बड़ी बात यह कि मार्च 2018 में सीम पोर्टल पर श्रावेरी में अवैद निर्माल को लेकर शुकायत की गई थी लेकिन फिर यह हादसा हो गया और कारवाई नहीं हुई सयद आमिर हुसैन के साथ अनुराख दिक्षित न्यूस नेशन गर्टर नोईडा